नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, सनातन धर्म में स्वास्तिक का चिन्ह बहुत ही शुभ और कल्याणकारी माना गया है। स्वास्तिक को गणेश जी का प्रतीक माना जाता है। स्वास्तिक के चिन्ह की उत्पत्ति आर्यों द्वारा मानी जाती है। स्वास्तिक के चिन्ह का प्रयोग हर शुभ मांगलिक कार्य में किया जाता है। धार्मिक के साथ स्वास्तिक का वास्तु में भी विशेष महत्व माना जाता है। आइए जानते हैं घर में स्वास्तिक का चिन्ह बनाने के कुछ चमत्कारिक फायदे। वास्तु में मुख्य द्वार की दोनों ओर की दीवारों पर स्वास्तिक चिन्ह बनाने के बारे में बताया गया है। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। अगर आपके द्वार पर कोई वास्तु दोष है तो इसके बुरे प्रभाव से भी आपको राहत मिलती है। घर में समृद्धि आती है। मुख्य द्वार का वास्तु दोष दूर करने के लिए नौ अंगुल लंबा और चौड़ा स्वास्तिक का चिन्ह मुख्य द्वार पर सिंदूर से बनाना चाहिए। घर के आंगन में स्वास्तिक, आंगन के बीचों बीच मांडने के रूप में स्वास्तिक बनाना भी शुभ रहता है। पितृपक्ष में घर के आंगन में गोबर से स्वास्तिक बनाने से पितरों की कृपा प्राप्त होती है, जिससे घर में सुख शांति बनी रहती है। घर के आंगन में स्वास्तिक का चिन्ह बनाने से सारी नकारात्मक ऊर्जा बाहर चली जाती है। घर के देव स्थान में स्वास्तिक, देव स्थान पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाकर उसके ऊपर देवताओं का मूर्ति स्थापन करने से उनकी कृपा प्राप्त होती है। जहां पर आप अपने घर में इष्ट देव की पूजा आराधना करते हैं, उस स्थान पर भगवान के आसन के ऊपर स्वास्तिक का चिन्ह बनाना बहुत ही शुभ रहता है। तिजोरी या धन रखने की अलमारी में स्वास्तिक, तिजोरी में स्वास्तिक का चिन्ह बनाने से समृद्धि बनी रहती है। माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, जिससे घर में किसी भी प्रकार से धन की कमी नहीं रहती है। दिवाली और अन्य शुभ अवसरों पर माँ लक्ष्मी का पूजन करने से पहले स्वास्तिक बनाकर उन्हें विराजमान करना चाहिए। घर की दहली पर पूजा करते समय स्वास्तिक का चिन्ह बनाना। जो लोग प्रतिदिन सुबह उठकर विश्वास पूर्वक माँ लक्ष्मी के आगमन के विचार से दहली पूजन करके दहली के दोनों और स्वास्तिक बनाते हैं, उनके घर माँ लक्ष्मी वास करती हैं। प्रतिदिन प्रातः जल्दी उठकर घर की साफ सफाई करने के पश्चात धूप दिखाकर भगवान की पूजा करें। उसके बाद दहली की पूजा करते समय दोनों ओर स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। स्वास्तिक के ऊपर चावल की डेरी रखें। पूजा वाली दो सुपारी लेकर उसके ऊपर कलावा बांध दें। अब एक एक सुपारी को डेरी पर रख दें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।